Kaun Jeetega UP? इस सवाल के साथ यूपी का आधे से ज्यादा चुनाव हो चुका है और अब ये चुनाव छठे चरण में पहुंच गया है। यहां बेहद खास है gorakhpur, gorakhpur योगी का गढ़, जहां पिछले बार के प्रदर्शन को दोहराना, उसे बरकरार रखना एक बहुत बड़ा चैलेंज सीएम योगी के सामने है। तो क्या वो इसमें कामयाब होंगे या अखिलेश यादव या दूसरे दल इसमें सेंध मारी कर ले जाएंगे? नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और आपके साथ मैं हूं सुषमा। gorakhpur जाना जाता है गोरक्षनाथ धाम के नाम से और इस धाम की धमक सियासी तौर पर यहां सभी सीटों पर रही है। यहां 9 विधानसभाएं हैं, कैंपियरगंज, पिपराइच, gorakhpur सदर, gorakhpur ग्रामीण, सहजनवा, खजनी, चौरी चौरा, बांसगांव, चिल्लूपार। और गोरक्षनाथ धाम की मंदिर की बात करें तो ये कहा जाता है कि नवों विधानसभाओं पर उसका एक वर्चस्व रहा है। राजनीतिक प्रभाव सभी विधानसभा क्षेत्रों में रहा है। महंत दिग्विजयनाथ से गोरक्षनाथ मंदिर के राजनीति की शुरुआत हुई थी और बाद में उसे महंत अवैद्यनाथ ने संभाला और gorakhpur की राजनीति में गोरक्षनाथ मंदिर की भूमिका वहीं से चारों तरफ फैलनी शुरू हो गई। उसके बाद इसकी कमान योगी आदित्यनाथ ने संभाली। तो क्या योगी इसे बरकरार रख पाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो चलिए इस जिले की सभी विधानसभा सीटों पर जो आंकड़े हैं, जो समीकरण हैं, उस पर नजर डालते हैं और कोशिश करते हैं इस सवाल का जवाब तलाशने की। तो सबसे पहले इन विधानसभाओं के जातीय समीकरणों को देखते हैं। शुरुआत करते हैं कैंपियरगंज से, जो निषाद बाहुल्य सीट है। यहां निषाद 30% बताए जाते हैं, जबकि यादव वोटर्स 20%, सवर्ण 15%, दलित 20% और अन्य वोटर्स 15% बताए जाते हैं। वहीं अगर बात पिपराइच सीट की करें तो ये सीट भी निषाद बाहुल्य सीट है। यहां लगभग 3,85,000 मतदाता हैं, जिसमें 90,000 निषाद मतदाता हैं। ओबीसी जाति के मतदाता भी निर्णायक हैं। इसके बाद दलित और मुस्लिम वोटर्स भी काफी अहमियत रखते हैं। वहीं अगर gorakhpur सदर सीट की बात करें तो यहां पर करीब 4.5 लाख वोटर्स हैं, जिनमें सबसे ज्यादा कायस्थ वोटर्स की संख्या है। यहां कायस्थ 95,000, ब्राह्मण 55,000, मुस्लिम 50,000, क्षत्रिय 25,000, वैश्य 45,000, निषाद 25,000, यादव 25,000, दलित 20,000 के करीब है। जबकि gorakhpur ग्रामीण सीट की बात करें तो यहां दलित निषाद करीब 1,55,000 बताए जाते हैं, मुस्लिम 1,30,000 के करीब, ब्राह्मण 40,000 के करीब, वैश्य 40,000 के करीब बताए जाते हैं। सहजनवा विधानसभा में लगभग 3,55,000 मतदाता हैं। विधानसभा सीट के जातिगत समीकरण के आधार पर ब्राह्मण बाहुल्य सीट मानी जाती है। बैकवर्ड वोटर्स भी यहां पर दूसरे नंबर पर बताए जाते हैं। सहजनवा में 50,000 निषाद वोटर्स हैं।
खजनी आरक्षित सीट है, जहां लगभग तीन लाख पैंसठ हजार वोटर्स हैं। इस सीट के जातिगत समीकरण के आधार पर सबसे ज्यादा दलित मतदाता यहां बताए जाते हैं। अनुसूचित जाति और जनजाति के मतदाता भी अधिक हैं, लेकिन ब्राह्मण और क्षत्रिय समुदाय का वोट निर्णायक माना जाता है। खजनी में पैंतीस हजार निषाद वोटर्स हैं। चौरी चौरा विधानसभा की बात करें तो लगभग तीन लाख चालीस हजार मतदाता यहां पर हैं। यहां सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के मतदाता हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग के मतदाता भी निर्णायक भूमिका में होते हैं। चौरी चौरा में पचपन हजार निषाद वोटर्स हैं। वहीं बांसगांव की बात करें तो ये भी आरक्षित सीट है। यहां पर लगभग तीन लाख सत्तर हजार वोटर्स हैं। यहां अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के मतदाता सबसे ज्यादा हैं। पासवान बिरादरी और अगड़ी जाति का वोट जीत में अहम भूमिका अदा करता है। बांसगांव में करीब चालीस हजार निषाद वोटर्स हैं। तो ये आंकड़े रहे जातिगत तौर पर इन विधानसभाओं के। लेकिन जमीन पर क्या हालात हैं, क्या इस बार समीकरणों में फेरबदल हो रहा है, इसे जानने के लिए हमारे सहयोगी गजेंद्र त्रिपाठी ने बात की वहां के स्थानीय पत्रकार से।
चौरी चौरा में निषाद ज़्यादा हैं, पिपराइच हुआ, चिल्लू पार में दलित और ब्राह्मण बाहुल क्षेत्र है। इन सीटों पे जो है जाति समीकरण बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। ग्रामीण का भी यही हाल है। ये जो कछार का इलाका है, कुछ ग्रामीण का हिस्सा पड़ता है, कुछ पुराना गोरखपुर है। यहाँ मोहम्मडन और यादवों की संख्या अच्छी है, तो यहाँ सपा फाइट कर रही है। निश्चित तौर पर लड़ाई सिर्फ दो ही पक्षों में है। बसपा कहीं कहीं लड़ रही है, जैसे चिल्लू पार में लड़ रही है और कहीं कहीं लड़ाई में है, लेकिन सीधी लड़ाई सपा और भाजपा में ही है।
चलिए अब जरा इन विधानसभाओं के सियासी इतिहास पर भी नजर डालते हैं। तो 2017 में 9 सीटों में से 8 सीटें बीजेपी के खाते में गई थीं, जबकि एक सीट पर बसपा को जीत मिली थी। पिछले तीन चुनावों पर नजर डालते हैं अलग-अलग विधानसभावार। अगर हम बात करें कैंपियरगंज की तो 2017 में बीजेपी के फतेह बहादुर ने कांग्रेस की चिंता यादव को हराया था। 2012 में भी फतेह बहादुर को ही जीत मिली थी, लेकिन एनसीपी से, और उस वक्त भी उन्होंने चिंता यादव को हराया था जो साइकिल पर सवार थे। वहीं पिपराइच की बात करें तो साल 2007 में यहां बीएसपी, 2012 में एसपी और 2017 में बीजेपी को जीत मिली थी। गोरखपुर सदर की बात करें तो यहां पर लगातार बीजेपी का ही वर्चस्व रहा है। 7 की बात करें या 12 की बात करें या 17 के चुनाव की बात करें, लगातार बीजेपी ही काबिज रही। गोरखपुर ग्रामीण में 2012 में बीजेपी तो 2017 में भी बीजेपी का ही परचम लहराया। सहजनवा विधानसभा की बात करें 2012 में बीएसपी को जीत मिली थी, जबकि 17 में ये सीट बीजेपी के खाते में आ गई। खजनी विधानसभा में 2012 में बीजेपी को जीत मिली थी, जबकि 17 में भी बीजेपी ने ही रिपीट किया था। दो बार से यहां पर बीजेपी के संत प्रसाद ही जीत रहे हैं।
चौरी चौरा विधानसभा की बात करें तो 2012 में बीएसपी तो 2017 में बीजेपी को जीत मिली। बांसगांव सीट की बात करें तो 2007 और 2012 में बीएसपी का कब्जा रहा, जबकि 17 में ये सीट भी बीजेपी के खाते में आ गई। आइए चिल्लूपुरा विधानसभा की बात कर लेते हैं। इस सीट पर बीजेपी और एसपी का खाता तक नहीं खुला है। पिछले तीन चुनाव की ही बात करें तो लगातार बीएसपी का कब्जा रहा है। तो ये रहा इन विधानसभाओं का इतिहास, लेकिन वर्तमान में क्या हालात हैं वो जानने के लिए हमने एक और स्थानीय वरिष्ठ पत्रकार से बात की। उनके मुताबिक क्या है मौजूदा हालात, जरा सुनिए।
देखिए, गोरखपुर सदर की जब आप बात करते हैं तो यहाँ पर जातिगत धार्मिक सारे समीकरण ध्वस्त हो जाते हैं। ये योगी आदित्यनाथ जी की सीट है, ये लोकसभा सीट उनकी है और ये मतलब उसी के अंदर ये यहाँ की विधानसभा सीट भी आती है। तो जातिगत धार्मिक कोई समीकरण इस सीट पर तो कम से कम मायने नहीं रखते हैं। पिछले आठ बार से, आठ चुनाव से देखते हैं तो यहाँ पर भगवा लहरा रहा है। हाँ, निसंदेह जातिगत समीकरण प्रभाव डालेगा। जैसे गोरखपुर शहर से ही सटे अगर आप ग्रामीण की बात करते हैं तो अब गोरखपुर ग्रामीण में मुस्लिमों की संख्या अच्छी है, यादव की संख्या अच्छी है, जो वहाँ के लिए डिसाइडिंग है। इन सब के बीच निषाद जो है वो वहाँ पर डिसाइडिंग फैक्टर साबित होंगे। अब निषाद की जहाँ तक बात है तो निषाद भाजपा के साथ निषाद का गठबंधन है, तो इसलिए भाजपा मान रही है कि निषाद उसके साथ रहेंगे।
तो भाई ये सब अनुमान हैं, आंकड़े हैं, लेकिन जब 3 मार्च को वोटिंग होगी और 10 मार्च को रिजल्ट आएगा तभी असली पिक्चर सामने आ जाएगी कि कौन है गोरखपुर का, गोरखपुर गढ़ का असली महंत। लेकिन तब तक हमारी कोशिश रहेगी यूं ही आप तक सभी सीटों का सियासी हाल पहुंचाने की। उम्मीद करते हैं कि आपको ये रिपोर्ट पसंद आई होगी। ऐसे तमाम सियासी खबरों के लिए देखते रहिए UP Tak और पढ़ते रहिए UP Tak डॉट इन।